खबर बोपाल से है गेहों की फसल में आग लग गई है अमझरा गाउन एक पड़ता है वहीं पर 25 एकड़ की फसल जल कर राक हो गई ग्रामडों ने आग बुझाने का प्रयास किया सूचना देने के बाद भी फाइर बिगट की टीम मौके पर नहीं पहुची है और ये भी चुझाले की टीम की मौके पर नहीं पहुची तो गयों की फसल में आग लगी है भी रोगे गयों की फसल तैयार खडी है खेतों में पकी है और इसी बीच किसी कारण बस्याजै से अभी हो आग लग गई और पूरी तकरीबन कई एकड़ खुझाल कर तो वहा हो गई सूचना दी गई थी फायर ब्रिगट की टीम को लेकिन फायर ब्रिगट की टीम नहीं पहुची है ग्यों की फसल में भी शड़ाग लेगी भूपाल की तस्वीरें आप देख रहे हैं 25 एकर गियों की फसल पूरी तरह से बर्वाद हो गई तो याग लगनी की वजाए से पूरी फसल चोपट हो गई ब्रिजेश जैन इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है ब्रिजेश खबर तो यह है कि सूचना दिया गया था फायर बिगट की टीम को लेकिन वो पहुची यह नहीं मौके पर बिल्किल देखे विजुफर भी इसी तरीके के हैं पूरा का पूरा गाउँ जो है इवन जो चोटे छोटे बच्चे हैं वो भी हात मे ज़ाडीयों को लेकर आग बुजाने के लिए खेत में कूदे हुए है जंजोखी में पूरा गाउँ डाले हुए है बार बार फोन किया लगबग पूरी तरीके से जलकर खाक हो गई है अलग कि गाहों वालों ने ट्रैक्टर और बाकी दूसरी चीजों की मदद से आग्सपर काबू तो पाया लेकिन तब तक तीन खेतों में जैसे मैंने बताया 25 एकड़ों में जो गेहूं की फसल पकी हुई थी वो पूरी तरीके से जलकर खाक हो गई शुक्रिया ब्रिजेस पूरी जानकारी के लिए आपका और विदिशा से भी कुछ ऐसी ही खबर है इस खबर के बाद बोपाल के बाद विदिशा से अगली खबर है खड़ी फसल में आग लग गई फायर बिजट की टीम मौके के लिए रवाना हुई है सिविल लाइन ठाने के सोठिया का ये मामला है खड़ी फसल में आग लगी गेहु के खड़ी फसल में आग लग गई है खलाकि फायर बिजट की टीम मौके के लिए रवाना हो गई है यहाँ पर बोपाल में तो आई ही नहीं 25 एकड़ की फसल पूरी तरह से जल कर सौहा हो ग कि यहां की आग तो और भी भीशण है और देखते ही आग बढ़ती जा रही है खाला कि फायर बृगर्ट की टीम जो अब हमारी जानकारी मिली है वारे विदीशा के संबादता ने हम तक जानकारी पहुचाई है उसके एकोर्डिंग फायर बिजट टीम मौके के लिए रवा गर देगाँ भार पार्गा मैं भी और आया रहाँ रहाँ अपल कर दो